एंडी टीवी के दर्शकों के लिए बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्तिया हमारे छे चैनल के जो व्यूवर्ज है वो अभी आपको देख रहे हैं आपने देश भर में कारिकरम किया पटना की वाइब्स क्या कुछ अलग है हिंदुस्तान के करीब करीब सभी राज्यों मेरा जाना हुआ है और मैं कह सकता हूं पूरे देश में भार्तिय जनका पार्टी और एंडीय को चार सो पार कराने का रड़ संकल्प है बिहार ने भी उसमें कई नए रंग भरे हैं बिहार ने उसमें एक नई ताकत दी और इस प परकार से यह अपने आप में पूरे देश का जो माहूल है वही माहूल बिहार का है प्रदमंत्री जी बहुत सारे आंकलग लगाये जा रहे हैं कि जो इस्ट इंडिया है वहां पे बीजेपी का अपस्विंग है आप बंगाल की बात कर लें या फिर उडिसा की आंदर वाजनीति के अलवा अगर मैं कहूं तो साथ मेना 2013 का भाशन है और तब मैं पीम केंडिडेट में नहीं था कि भारत का विकास करना है तो हमें पूर्वी भारत को विक्सित करना चाहिए पूर्वी भारत को ग्रोध हैंजिन बनाना चाहिए पिछले 10 साल में मैंने लगा ता हिंदुस्तान के पूर्वी भारत में इंफरस्रक्टर, एजुकेशन, हेल्थ, ऐसे हर पोजे पर बल दिया है इस चुनाव का जहां तक सवाल है जबर्जस आंधी, उत्तर दक्षिन, पूरव पस्चिन, सब दूर है पूरव में इस बार परणाम जादा मिलेंगे पहले की तुलना में और मैं मानता हूँ देश के लोगों के लिए ये चोकाने वर जैसे तेलंगणा आप कलपना नहीं कर सकते वैसा परणाम तेलंगणा में मिलेगा वैसा आंध्र में मिलेगा वैसा उडिसा में मिलेगा वैस प्रकार्ट में देख सकता हूं कि चुनाव में भारतिय जनता पार्टी के बाद जो है उतमें कई नए एरिया अधिक प्लस करेंगे प्रावनमत्री जी बिहार का आंकलंग करिए क्या लग रहा है बिहार में क्या होगा बिहार में हमारे साथ्यों थे मेरी बात हुई पहले हमारी एक सीड़ हम हारे थे शायद इस बार हम एक भी नहीं हारेंगे अभी हम जहां पे खड़े हैं वो चर्खा समिती के पास हैं हम आप बताईए जब आप आते हैं बिहार तो आपको क्या-क्या ह्याल आता है वैसे मैं संगढ़न के काम के लिए यहां बहुत आया हूं अनेक छेत्रों में मैं गया हूं और मैं कापी पुरानी चीजों से चुड़ा हुआ रहा हूं यहां आप इस चुनाव को referendum के तौर पे देखते हें या governance model की लडाई देखते हैं भारतिये जनता पार्टी ने देश को एक governance का मॉडल दीया है देश ने कॉंग्रेस का मेडल देखा है देश ने लेप का मोडल देखा है देश ने बिली जुली सरकारों का मोडल देखा है और देश ने पूरना बहुमत वाले भाजपा NDA का मोडल देखा है और वो एक गतिसिल सरकार देखी है नेनायक सरकार देखी है रिस्ट लेने वाली सरकार देखी है और उसके आज़ार पर हम आगे बढ़ रहे हैं महिला की संख्या वहां पर बहुत हैं महिला वोटर आपने एक बनाई अपने लिए क्योंकि जो जो आपने किया इज़त घर दिया उजवला योजना बहुत सारे राज्य में भी महिला सेंट्रिक स्कीम है तो यह मेरा कमिटमेंट है और मैंने जीट्वइंटी समिट में एक लीड लिया है वीमें लेट डेवलपमेंट और इसके लिए हमें महिलाओं को आउस्द देना चाहिए परमपरागत हमारी जो चीजों में महिलाओं को जोडते हैं उससे ऊपर उड़ना चाहिए जैसे हमने गा यहां जाकर के देश की रक्षा कर रही है तो मैं एक साइकोलोजिकल चेंज में सफल हुआ हूँ और देश की विकास यात्रा में महिलाओं की शक्ति एक अतिरिक्त शक्ति बनेगी और वो परिणाम को गती देगी